हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज फिर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नई kitchen tips एंड आइडियाज़। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहली टिप मेरी इस तरीके से ज्योमेट्री बॉक्स को लेकर है। तो फ्रेंड देखिए, हमारे बच्चों को हम ऐसी लोहे वाली या किसी भी प्रकार की जो भी ज्योमेट्री बॉक्स देते हैं ना, कई बार उनके अंदर जो है पेन की इंक चली जाती है, ख़राब हो जाती है और वो बच्चे क्या करते हैं, ऐसी ज्योमेट्री बॉक्स का जो है यूज़ नहीं करते हैं। तो देखिए आज मैं इसको यूज़ करने का एक नया तरीका बता रही हूँ, आपके लिए बहुत ज़्यादा जो है बढ़िया रहने वाली है। तो आपको लेनी है डबल टेप और इस तरीके से दोनों साइड लगा देना है। और डबल टेप को लगाने के बाद ना हम इसका ऊपर से रैपर हटा लेंगे। और फ्रेंड्स अब इसके अंदर रखेंगे हम अपने धागे की रील्स। जी फ्रेंड्स, जो धागे की रील्स हम ऐसे ही रख देते थे और आपस में मिक्स हो जाती थी, इस तरीके से रखेंगे ना ये आपस में मिक्स भी नहीं होंगी और अच्छे से ऑर्गेनाइज भी हो जाएंगे। और इसके साथ साथ रखेंगे हम अपनी एक साइड सेफ्टी पिन, सुई और ये जो भी हमारे साथ सामान होता है ना छोटा मोटा, जैसे सुई धागा हुआ या ये बटन, तो इनको इस तरीके से एक ही जगह पे आप अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं और आपका जो है ये आपस में मिक्स भी नहीं होंगे। तो आइडिया कैसा लगा लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट टिप मेरी इस तरीके से स्टील के स्क्रबर को लेकर आया है। तो इसका भी आज मैं बहुत बढ़िया एक अलग सा यूज़ बताने वाली हूँ। तो आपको क्या करना है, देखिए इस तरीके से इसका एक तार सा खींचना है और कैंची से काट कर निकाल लेना है। बस इतना ही हमें चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। और अब इसको कैसे यूज़ करेंगे अभी मैं आपको बताती हूँ। तो फ्रेंड देखिए, हमारे पास ऐसे कुकर के जो कवर होते हैं ना, ढक्कन होते हैं, उनका जो ये हैंडल होता है ना, ये जहाँ पे ये ब्लैक होता है इसका लगा हुआ, तो यहाँ पर देखिए इसका ना पेज बहुत जल्दी से लूज़ हो जाता है। हम बार बार इसको ठीक कराते हैं फिर दोबारा से ये लूज़ हो जाता है। तो जो हमने ये वायर काटी है ना, तार काटी है स्टील की, आपको क्या करना है, इसके नट के अंदर अच्छे से इसको सेट कर देना है। जैसे मैं कर रही हूँ ना, ऐसे ही इसको सेट कर देना है। और फिर क्या करेंगे फ्रेंड, इसको सेट करने के बाद ना, और इसको अच्छे से पेचकस से इसको नट को, बॉल को अच्छे से टाइटली बांध देंगे, हाथों से ही इसको अच्छे से बंद कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इन चीज़ों को ठीक कराने के लिए ना हम मार्केट जाते हैं और पैसे भी खर्च करते हैं। जो चीज़ें हमारे घर के अंदर ही आसानी से हो सकती है, तो क्यों ना हम उसको छोटे-छोटे टिप्स यूज़ करके अपने पैसे बचा लें और समय भी। तो यहाँ पर ये छोटा सा देखिए आइडिया मैंने यूज़ किया और किस तरीके से ये मेरा हैंडल जो है अच्छे से टाइटली हो गया। तो अच्छा लगा आइडिया तो एक बार भी आप यूज़ करके देखिएगा। और यहाँ लिया फ्रेंड्स मैंने दो हैंगर, तो ये टिप भी आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो आपको क्या करना है और दो इस प्रकार से डोरियाँ लेनी है और एक हैंगर में इस तरीके से इसको बांध लेना है। इसी तरीके से इसका जो दूसरा साइड है ना, वो भी मैं देखिए दूसरे हैंगर में इसको बांध दूँगी। तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमें ना दोनों साइड जो है दोनों डोरी अच्छे से सेट कर देनी है। तो ये फ्रेंड्स इस तरीके से मैं दोनों साइड को बांध दूँगी। तो ये भी जो है एक ऑर्गेनाइज़र बन के तैयार हो रहा है और जो इसको यूज़ करेंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा आपको यूज़फुल होने वाला है। तो फ्रेंड देखिए इसको कैसे मैं यूज़ करूँगी। तो आपको क्या करना है, देखिए इस तरीके से इसके अंदर अपने पिलो को हैंग करना है और आप इसको रस्सी के ऊपर इस तरीके से इसको टांग दीजिए। तो धूप के अंदर कई बार क्या होता है कि हमारे पिलो के अंदर पानी चला जाता है, गीला हो जाता है और हमें समझ में नहीं आता इसको कैसे हैंग करके इसको सुखाए। तो आप इस टिप को यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से इसको हैंगर को बनाकर ऑर्गेनाइज की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड देखिए नेक्स्ट टिप मेरी इस तरीके से बेडशीट को लेकर है। तो कई बार क्या होता है कि हमारी जो ये बेडशीट होती है ना, हम इसको इस तरीके से कई बार फोल्ड कर देते हैं, लेकिन हमारे जब बच्चे बच्चे बेड पे चढ़ते हैं तो बार बार ये साइड से निकल जाती है। अच्छे तरीके से सेट करने के बाद भी ना ये फिर भी बार बार निकल ही जाती है। तो आज इसको भी मैं अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करने का एक आइडिया मैं आपको बता रही हूँ। तो आपको क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स हमारे पास है ना, हम ऐसे जो रबड़ बैंड होते हैं ना, हम लेकर आते हैं और ये रबड़ बैंड होना जो कलरफुल होते हैं वो भी हमारे आसानी से मिल जाते हैं। तो आप अपनी बेडशीट के कलर के अनुसार भी इसको लगा सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर ब्लू लिया है तो मैंने ब्लू लगा दिया और इस तरीके से लगाने के बाद ना इसको अंदर से सेट कर देना है। तो फ्रेंड देखना आप सारा दिन जहाँ जब आप इसको एक ही बार सेट करोगे ना, आपकी जो बेडशीट है वो जैसी सेट की है वैसी ही आपको नाइट में मिलेगी। तो फ्रेंड्स एक बार इसको यूज़ करके देखिएगा और ना देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। इस तरीके से सेट करके जब रखोगे ना तो बहुत अच्छी लगती है। तो एक बार करके ज़रूर देखिएगा। तो नेक्स्ट टिप मेरी इस तरीके से स्क्रबर को लेकर आई। स्टील का जो स्क्रबर होता है ना, इससे हम बर्तन धोते हैं। तो कई बार क्या होता है कि कई बार ये इतना ज़्यादा हार्ड हो जाता है और हमारे हाथ में लग जाता है, छिल जाता है और तार भी इसका बहुत ज़्यादा तेज़ होता है, जो कि कई बार जो है हमारे हाथ में कट भी लगा देता है। तो आपको क्या करना है, देखिए इस तरीके से हमारे पास ये प्लास्टिक के जो लूफ़ा होते हैं ना बाथरूम के, आपको इसको लेना है और इस तरीके से यहाँ पर है ना इसको इसके अंदर डालेंगे और यहाँ पे इसको रबड़ बैंड से हम अच्छे से बांध देंगे। तो ये जो प्लास्टिक के होते हैं ना, ये लूफ़ा ये बहुत जल्दी से है ना ख़राब हो जाते हैं, खुल जाते हैं, तो हम उनको बेकार समझ कर फेंक देते हैं। तो इस तरीके से इसको ना अच्छे से रबड़ बैंड से बांध दीजिए और फिर क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम इसको कट कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारा ये लूफ़ा भी तैयार जो है यूज़ हो जाएगा और हमारा जो ये स्टील वाला स्क्रबर था ना, इस तरीके से सुंदर सा ये बनकर तैयार हो जाएगा। इससे हमारे जो हाथ है एक तो वो कटेंगे भी नहीं और ये है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी हो जाएगा और इसको यूज़ करेंगे ना बहुत ज़्यादा अच्छा सा लगेगा। तो लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर अच्छी लगी हो टिप। तो नेक्स्ट टिप देखिए हमारी जो है इस तरीके से झाड़ू को लेकर है। तो ये सीख वाली झाड़ू है ना, इसके ऊपर मैंने झाड़ू से रिलेटेड कई जो है वीडियो अपने चैनल पे डाल रखी है, आप वो भी जाकर देख सकते हैं। तो फ्रेंड कई बार क्या होता है कि हमारी जो सीख वाली झाड़ू होती है ना, जब हम इसको यूज़ करते हैं ना तो इसके जो पीछे की साइड देखें यहाँ पर कई बार सीख इतनी ज़्यादा निकली हुई होती है कि वो ना जाकर ना हमारे हाथ के अंदर लग जाती है। और इसको जब हम पकड़ते भी हैं ना, झाड़ू लगाते तो हमारे हाथों की खाल जो है लाल भी हो जाती है। इस जैसे देखिए मेरे हाथ के ऊपर हो ही रखी है, इधर से निशान पड़ गए हैं। तो इसके लिए मैं एक आपको आइडिया बता रही हूँ। तो आपको क्या करना है, देखिए हमारे घर के अंदर ऐसी पुरानी सॉक्स तो रखी ही रहती है, तो आप पुरानी सॉक्स ले सकते हैं। तो ये आपको क्या करना है, इस तरीके से अपने है ना झाड़ू के पीछे इस सॉक्स को चढ़ा देना है। और देखिए ये थोड़ी सी बड़ी है तो मैं इसको यहाँ से ना हाफ उल्टा कर लूँगी और आप चाहो तो इसके ऊपर रबड़ बैंड भी लगा दीजिए, तो ये अच्छे से सेट हो जाएगी। तो ये इस ना इस तरीके से देखिए सेट हो गई है और दिखने में भी कितनी अच्छी लग रही है। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं, इससे आपका हाथ बिल्कुल सॉफ्ट रहेगा और आपके हाथ में किसी प्रकार का कोई जो है दर्द भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आई होप आज के टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आई होगी। कौन सी टिप आपको सबसे अच्छी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और चैनल पे मेरे आए हैं पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसी तरीके से बढ़िया बढ़िया टिप्स मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। Thank you for watching, bye bye friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।